यकीनन आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, चाहे आप इसको नॉलेज के मकसद से देख रहे हो या फिर इस तरह की नीड आपके सामने हो, क्योंकि इस तरह की ज़रूरतें हमारे और आपकी ज़िंदगी में आती रहती हैं। जिस भी मकसद से देख रहे हो देखिएगा बहुत ही केयरफुली, क्योंकि कई मरतबा हमारे और आपके साथ ऐसा होता है कि अर्जेंटली हमें पैसे की नीड हो जाती है, बट उस टाइम पे हमारे पास पैसे नहीं होता है, जिसकी वजह से हमें इधर उधर कर्ज़ लेना पड़ता है, भटकना पड़ता है और कई मरतबा मतलब लोन भी लेने की ज़रूरत पड़ती है। तो वहाँ पर बहुत सारे प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। लेकिन बहुत ही सेफ़ और इजी तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अगर आपको पैसे की ज़रूरत है तो आप बिल्कुल ईजिली अपने Mutual Fund पर लोन ले सकते हैं। अब ये सारा कुछ कैसे होता है इसके ऊपर हम डिटेल्स में वीडियो में बात करते हैं। तो सर आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है कि एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। डायरेक्ट सर हम अपने मुद्दे पर आ रहे हैं। देखिए कई मरतबा जैसा कि मैंने कहा है पैसों की ज़रूरत होती है, हम इधर उधर भटकते हैं बट पैसे मिलते नहीं हैं। लोन की अगर बात की जाए तो वहाँ पर आपको प्रॉपर्टी रखना पड़ता है, गोल्ड रखना पड़ता है या कुछ ऐसी चीज़ें रखनी पड़ती है जिसके बदले में बैंक आपको लोन दे दे। लेकिन कई सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास बहुत सारी चीज़ें नहीं होती है, लेकिन अगर वो Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उनके पास ज्वेलरी वगैरह नहीं है, गोल्ड वगैरह कुछ भी नहीं है, प्रॉपर्टी भी इतनी नहीं है। पर्सनल लोन की अगर बात की जाए तो वहाँ पर इंटरेस्ट रेट बहुत ही हाई होते हैं। इसी तरह सेम हाल क्रेडिट कार्ड लोन का भी रहता है। तो अब एक ऑप्शन है कि अगर वो Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अपने Mutual Fund पर वो लोन ले सकते हैं। तो इतनी तक की बातें क्लियर हो गई कि Mutual Fund पे लोन मिल जाता है। अब हम बात करते हैं कि किस तरह के Mutual Fund पे आपको कितना लोन मिलेगा, क्योंकि हर Mutual Fund यहाँ पर डेट कैटेगरी के भी है, उसके बाद इक्विटी कैटेगरी के भी हैं, दोनों के बराबर प्रोसेस नहीं है सर। यहाँ पर आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा। सबसे पहले हम इक्विटी की बात करें तो जितना भी आपका टोटल वैल्यू है, जी सर, जितनी भी टोटल वैल्यू है आपका, उसका 50% आप लोन के तौर पे ले सकते हैं बैंक से। मतलब बैंक को आपको दिखलाना पड़ेगा कि हमारे इन्वेस्टमेंट का टोटल वैल्यू ये है, उसका जो 50% होगा, मानकर चलिए 10 लाख रुपये है आपका टोटल वैल्यू, तो 5 लाख रुपये आप ले सकते हैं। वहीं पर डेट कैटेगरी के Mutual Fund की अगर बात की जाए तो इन्वेस्टर्स ज़्यादातर हम हो या फिर आप हो, डेट कैटेगरी के Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करने से बहुत ज़्यादा हड़कते हैं, सोचते हैं कि भाई वहाँ पर रिटर्न्स नहीं मिलते हैं ज़्यादा, इसलिए। लेकिन अगर डेट कैटेगरी के Mutual Fund पे लोन की बात की जाए तो वहाँ पर 80% मतलब जो, जो भी आपके टोटल वैल्यू है उसका 80% तक के आप लोन ले सकते हैं। अब इक्विटी और डेट में ये जो डिफरेंस है वो इसलिए है, कहा जाता है कि इक्विटी Mutual Fund जो होते हैं वो रिस्की Mutual Fund होते हैं, इसलिए यहाँ पर आपके पैसे के साथ वैलेटिलिटी का सामना करना पड़ेगा, आपके पैसे इन सारे उतार चढ़ाव को देखेंगे तो आखिर आगे चलकर क्या होता है इसका पता नहीं है। इसलिए कहा जाता है कि सिर्फ इक्विटी में 50 परसेंट ही लोन के तौर पे आपको मिलेंगे और डेट है तो वो सेफेस्ट Mutual Fund माना जाता है, तो इसलिए कहा जाता है कि उसके 80 परसेंट आपको लोन के तौर पे दिया जाएगा। लेकिन एक चीज़ और भी आती है कि सीधा सीधा 80 परसेंट फिफ्टी परसेंट जो मैंने कह दिया है, यहाँ पर एक अपर लिमिट भी सेट होता है बैंक की तरफ से। वो अपर लिमिट क्या होता है, इसका मतलब ये होता है, मानकर चलिए आपने 10 लाख रुपया इन्वेस्टमेंट किया है, सॉरी टोटल वैल्यू है आपके इन्वेस्टमेंट का टोटल वैल्यू है 10 लाख रुपये। अब 5 लाख रुपये आपको 50 परसेंट हो जाता है इक्विटी कैटेगरी के Mutual Fund का, तो 5 लाख रुपये आप बैंक से मांगेंगे तो बैंक आपको ये भी कह सकता है कि देखिए हम ज़्यादा से ज़्यादा आपको 2 ही लाख रुपये लोन दे सकते हैं। इसी तरीके से डेट कैटेगरी के Mutual Fund पे 80 परसेंट आपको लेना है, 10 में से 8 लाख रुपये आप लोन के तौर पर ले सकते हैं। तो वहाँ पर बैंक आपको ये भी कह सकता है कि भाई हमारा जो अपर लिमिट है वो ये है कि आपको 5 ही लाख रुपये लोन मिलेंगे या फिर 7 ही लाख रुपये लोन मिलेंगे। तो बैंक का अपना भी कुछ अपर लिमिट हो सकता है। अब सर अगर बात की जाए E L S S equity linked saving schemes, जो टैक्स सेविंग टाइप के Mutual Fund होते हैं, इस कैटेगरी के जो Mutual Fund होते हैं, इस तरह के Mutual Fund में अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है तो उस पर आपको लोन नहीं मिलेगा। कब तक? उस टाइम पर जब तक उसका लॉक इन पीरियड समाप्त नहीं हो जाता है। ज़्यादातर टैक्सेशन वाले जो टैक्स सेविंग वाले जो स्कीम्स है Mutual Fund में, उनमें देखेंगे तो थ्री इयर्स के लॉक इन पीरियड होती है, तो थ्री इयर्स के लॉक इन पीरियड कंप्लीट होने के बाद ही आप उस पर लोन ले सकते हैं। उससे पहले अगर चाहेंगे कि लोन मिल जाए तो आपको नहीं मिल सकता सर। अब हम बात करते हैं कि इंटरेस्ट का प्रोसेस क्या क्या रहेगा, इक्विटी में कैसा रहेगा, डेट में कैसा रहेगा। सर इक्विटी Mutual Fund पे अगर आप लोन लेते हैं तो वहाँ पर इंटरेस्ट आपको थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा, लेकिन अगर डेट Mutual Fund कैटेगरी से आपने आ, मतलब इस कैटेगरी के Mutual Fund पे आपने लोन लिया है तो वहाँ पर इंटरेस्ट रेट कम हो जाते हैं। अब एक बहुत बड़ा सवाल ये आता है कि भाई Mutual Fund पे लोन लेना ही क्यों चाहिए। सर देखिए एक बात तो तय है, अगर पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो कहते हैं कि बिल्कुल कर्ज लेने से बेहतर है, लाइबिलिटी से बेहतर है कि आप अपने पैसे को Mutual Fund से रिडीम कर लीजिए और उसको आप यूज़ कर लीजिए। अब सबसे बड़ा फ़ायदा यहाँ पर यह है कि आपको अपने Mutual Fund को रिडीम करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आपका जो Mutual Fund है वो ऑलरेडी जिस तरीके से चल रहे थे ना वैसे ही चलता रहेगा। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या हो जाता है, मान कर लीजिए, मान कर चलिए कि आपने लोन ले लिया, अब बैंक आपसे उस लोन पे एट परसेंट रिटर्न मतलब इंटरेस्ट ले रहा है, एट परसेंट का ब्याज ले रहा है, लेकिन आपको Mutual Fund से सोलह परसेंट का, पंद्रह परसेंट, चौदह परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा इनकम आपका होता जा रहा है।
मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ, आप बैंक को कितना इंटरेस्ट दे रहे हैं? एट परसेंट। लेकिन आपको Mutual Fund स्कीम से कितने इंटरेस्ट मिल रहे हैं? बारह, चौदह, पंद्रह जो भी मिल रहे हैं वो मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आपका एक्स्ट्रा इनकम हो रहा है। अब यहाँ पर एक और भी बात ध्यान रखने वाली है, कभी भी इस तरह का लोन अगर आपको लेना हो तो बैंक से पहले क्लियर करें कि, कि भाई क्या प्रोसेस है, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है, उसको अच्छे से आपको समझना है। समझने से पहले आपको लोन नहीं लेना है। आपको समझना है कि भाई अगर मैं यहाँ से लोन लेता हूँ तो मुझे इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा। आप देखिए कि जितना अगला आदमी बता रहा है, एजेंट हो या जो भी बैंक मैनेजर हो, जो भी व्यक्ति आपको बता रहा है कि भाई आपको इतना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, मानकर चलिए कि वो कह रहा है कि आपको 10 परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा और आपको Mutual Fund से 10, 11, 12 परसेंट का रिटर्न ही मिल रहा है, तो ऐसे कंडीशन में आपको लोन नहीं लेना है फिर। लेकिन बैंक आपसे इंटरेस्ट कम ले रहा है और आपको Mutual Fund स्कीम से इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहे हैं, तो यहाँ पर दो बेनिफिट हो जाते हैं। सबसे पहला बेनिफिट कि आपको अपने Mutual Fund को रिडीम करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, और दूसरा बेनिफिट ये है कि आप लोन भी ले लिए, आपका काम भी हो जाता है और आपका इंटरेस्ट का इंटरेस्ट आ भी रहा है। अब देखिए बात आती है कि कौन सा बैंक इस तरह का लोन देता है, क्या हर बैंक यहाँ पर लोन दे रहा है क्या Mutual Fund के ऊपर? तो ये मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा सर कि हर बैंक में ये फैसिलिटी नहीं दी जाती है, ये आपको चेक करना पड़ेगा। ये डिपेंड करता है बैंक टू बैंक। कई सारे बैंक ऐसे हैं जैसे एक्सिस है, एच डी एफ सी है, इस तरह के जो बैंक है ये इस तरह की फैसिलिटी देती है, बाकी हर बैंक नहीं देती है। तो आपको देखना है कि किस बैंक में ये चीज़ अवेलेबल है, इस तरह की फैसिलिटी है। दूसरी बात, अगर कोई बैंक मतलब इस तरह की फैसिलिटी देती भी है तो वहाँ पर हर Mutual Fund के ऊपर नहीं देती है, उसके अंदर भी कुछ कैटेगराइजेशन के हो, आ, होते हैं उनकी तरफ से, मतलब कुछ भी हो सकता है कि भाई इस फंड में होगा या फिर इस कैटेगरी का फंड होना चाहिए, लार्ज कैप होना चाहिए, मिड कैप होना चाहिए, इस तरह का भी आ, मतलब आपको कंडीशन वहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, या एएमसी का भी कंडीशन वहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो ये सारी चीज़ों को आपको फेस करना पड़ेगा। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि इस तरह का अगर आप लोन करवाते हैं तो आपको सारा टर्म्स एंड कंडीशन समझ लेना चाहिए। अच्छा, एक एडवांटेज की बात मैं और भी यहाँ पर बताना चाहूँगा सर। जैसे देखिए पाँच लाख रुपए का आपने लोन लिया, आपका टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू कितना है? दस लाख रुपए। आपने इक्विटी मतलब Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, तो आपने फिफ्टी परसेंट लोन ले लिया। तो अब फिफ्टी परसेंट जो आपने लोन लिया है उसको आप यूज़ जितना करेंगे उस पाँच लाख में से, मतलब दस लाख वैल्यू है, पाँच लाख रुपया आपने लोन लिया, इस पाँच लाख में से आपने तीन ही लाख रुपये यूज़ किया, तो आपको जो इंटरेस्ट लगेगा वो तीन लाख पर ही लगेगा। ऐसा नहीं कि भाई आपने पाँच लाख रुपये निकाला है तो आपको पाँच लाख रुपये का ही इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि ये वाला जो ऑप्शन है ना, और इसके अलावा और भी कई सारे ऑप्शन जो मुझे बहुत ही अच्छे लगे हैं, ये पॉइंट है भाई। अब एक बहुत ही ज़रूरी बात आती है, मान लीजिए कि कुछ ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं जो अपना पैसा डेट फंड में भी निवेश करते हैं और इक्विटी में भी निवेश करते हैं, तो जिन लोगों ने भी ऐसा करके रखा हुआ है तो क्या सेम टाइम में एक ही टाइम में वो दोनों कैटेगरी के Mutual Fund पे Loan ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं? तो सर इसका सीधा जवाब है कि जी बिल्कुल, ऑफ कोर्स आप Loan ले सकते हैं। अब सेम टाइम पीरियड में मानकर चलिए हमें अभी पैसे की ज़रूरत है, अभी हम गए और हम चाह रहे हैं कि दोनों तरह के जो फंड है, डेट और इक्विटी, दोनों पर हमें Loan चाहिए, तो डेट कैटेगरी के जो फंड होंगे उन पे आप 80% ले सकते हैं और जो इक्विटी कैटेगरी के फंड होंगे उन पे आप 50% सेम टाइम पीरियड में आप ले सकते हैं। अब जिस भी कैटेगरी का हो, चाहे वो डेट कैटेगरी का हो या फिर इक्विटी कैटेगरी का हो, जिस Mutual Fund के ऊपर आपने Loan ले लिया है, क्या उसे आप रिडीम कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। जब तक आप Loan का जो भी ईएमआई चल रहा है उसको जब तक आप पेमेंट नहीं कर देते हैं तब तक उस फंड को आप रिडीम नहीं कर सकते हैं। तो सर मुझे लगता है कि जो भी इम्पोर्टेंट और ज़रूरी बातें थी वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है, लेकिन अभी भी बहुत सारी चीज़ें बाकी है, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके माइंड में आ सकते हैं, तो आप comment सेक्शन में हमें comment के ज़रिए बता सकते हैं। दूसरी बात, आप हमें इंस्टा पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इंस्टाग्राम का, Twitter का, हर जगह का लिंक आपको मिल जाएगा। और लास्ट में एक बात कहना चाहूँगा सर, हम्बल रिक्वेस्ट, बहुत मेहनत लगती है, बड़ा टाइम कंज्यूमिंग वर्क है ये, तो बहुत पढ़ने सोचने समझने के बाद वीडियो बनाना पड़ता है मेहनत के साथ। तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए। मैं फिर मिलता हूँ किसी नेक्स्ट एंड इंटरेस्टिंग video में, जब तक के लिए all the best, thank you, thank you for watching.